चिंटू भैया कितने दिन तक इसी तरह इंडस्ट्री में राज करेंगे? अकेला एक तरफा राज कर रहे हैं अभी।
ये
पहले आशीष भैया को ही गाना देते थे, अभी थे अमित आशिक को एक गाना दिए और कहीं ना कहीं गाना ब्लास्ट।
छूटो है साथ जान से आज टूटो है मोर परान, है हो विधाता जियलो न जाता कैसन विधिक।
डर लगता हुआ लगता है कि हमसे भी बड़ा कोई राइटर ऊपर चला जाए।
देखिए।
चिंटू राजा जी कितने तक पढ़े लिखे हैं?
कि दिलावा त तोड़ले गे तोड़ले जन्म ले ले मोर, कि कतेरे कठोर दिल तोर हमर लो पर गिरै ना होलोर।
गायकी में दम होता है या लेखकी में दम होता है? तो नमस्ते, नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हमारे साथ मगही के ट्रेंडिंग राइटर चिंटू राजा जी हैं और हाल ही फिलहाल में इनका शादी होने वाला है। तो आइए इनसे पूछते हैं कि क्या सच में इनका शादी होने वाला है, क्योंकि एक वीडियो वायरल हो रहा था। तो चिंटू भैया पहले ये बताइएगा क्या आपका सच में शादी होने वाला है?
<laughs> लड़की मिल तो जाए पहले, शादी उदी तब ना सोचेंगे।
नहीं, जैसे लड़कियों का लाइन लगा है आपसे शादी करने के लिए, अगर आप हाँ करिएगा तो एक बीवी लोग रखते हैं, आप दो तीन भी रख सकते हैं। क्या सच में आपका जो वायरल हो रहा है, क्या सच में शादी करने वाले हैं?
कहाँ लाइन लगा? ना ना, ये सब कुछ भी नहीं है कि जब होगा तो पता चल जाएगा।
अच्छा, क्या पहले लाइव आके बोलिएगा कि शादी में सब लोग आए हैं या फिर चुपके चुपके कर लेंगे?
ना ना, सबको बताएंगे, एक दिन पोस्ट कर देंगे कि लगन का डेट पोस्ट कर देंगे सबको कि आना है।
अच्छा, अभी एक सवाल रहेगा चिंटू भैया कि अभी इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं आप और सिंगरों को गाना दे रहे हैं, पहले आशीष भैया को ही गाना देते थे, अभी एक नए पुराने सिंगर बोल सकते हैं अमित आशिक को एक गाना दिए और कहीं ना कहीं गाना ब्लास्ट किया। पहले एक बार वो गाना सुनना चाहेंगे, फिर आगे बात करेंगे।
कि भले हम साइकिल से घूमबै बाकी थार ना मिले, कि मौगी गोर मिले चाहे करिया बाकी छिनार ना मिले।
अच्छा, एक सवाल रहेगा चिंटू भैया कि गायकी में दम होता है या लेखकी में दम होता है?
दोनों में होता है, दोनों में।
दोनों में, क्योंकि अमित आशिक जी इतने दिन से नहीं बज रहे, बजे बजे थे पहले लेकिन अभी डाउन में थे, और आप एक गाना दिए और एक ही गाना करीब हमको लगता है सैंतालीस नंबर पर ट्रेंड करा दिए, तो क्या बोलिएगा?
और बस ऐसे प्यार पब्लिकों का, पब्लिक का प्यार है कि हम तो एक छोटा सा कोशिश किए हैं, अमित भैया गाए कि और कैसे प्यार बनाए रखे भाई के ऊपर।
अच्छा, एक सवाल रहेगा कि चिंटू राजा कितने दिन तक इसी तरह अकेला राज करते रहेंगे इंडस्ट्री में?
ये कोई नहीं है, आप अपने मेहनत के ऊपर है कि ये
क्या कभी ऐसा हो सकता है कि चिंटू भैया चिंटू भैया कितने दिन तक इसी तरह इंडस्ट्री में राज करेंगे, अकेला एक तरफा राज कर रहे हैं अभी?
ये तो हमारे पब्लिक के ऊपर निर्भर है, हमारे ऊपर कुछ भी निर्भर नहीं है। पब्लिक जिसको चाहेगी आसमान तक, अर्श से फर्श तक, फर्श से अर्श तक।
अच्छा, क्या कभी ऐसा भी लगता है कि अगर हमें डर लगता होगा कि लेखकी छोड़ देंगे तो कहीं ना छोड़ेंगे तो नहीं, क्या ऐसा लगता है कि हमसे भी बड़ा कोई राइटर ऊपर चला जाए?
देखिए ये मतलब कोई नहीं है कि हर एक से कोई ना कोई आते जाते रहता है, मार्केट ऊपर नीचे होते रहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
तो मन में कभी ऐसा लगा है?
ऐसा मतलब कुछ भी नहीं है, हम तो सारा कुछ पब्लिक के ऊपर डिपेंड है, हमारे ऊपर कुछ भी डिपेंड नहीं है। पब्लिक फर्श से अर्श तक ले जा सकता है, अर्श से फर्श तक ले लेके आ सकता है कि तो सब कुछ उनके ऊपर।
अभी एक आशीष भैया का एक गाना लाए थे, काफ़ी बढ़िया गाना रहा था, कन्यादान, मधु मधु बोलिए, एक बार वो गाना हो जाए, क्योंकि
कि आगे पूरबे पश्चिम होतो तोर सिंदूर दान गे, तोर सिंदूर दान गे, तमरल रहतौ धरल उत्तर दक्षिण जान तोरा धुइया उड़तौ आसमान।
इतना बढ़िया भैया गाना लिखते हैं। एक सवाल रहेगा कि आप आशीष भैया के काफ़ी करीब हैं, तो कब मिले थे दोनों आदमी? कब, जैसे दोनों कोई रिलेशन में दोनों हैं या फिर ऐसे ही मिल गए थे?
नहीं, रिलेशन में कुछ भी नहीं किया, बट ऐसे मतलब हमारे वो गांव से बगल से थे, बट पहले उनके साथ काम नहीं कर रहे थे कि, लेकिन जब से मतलब गाना बज बजने लगा दोनों भाई साथ में काम करने लगे। ये टॉपिक हटा दीजिए।
अच्छा, एक आपका गाना आया भैया अभी, डोली वाला आया है।
हाँ, डोलिया कि कपसी कपसी के कानई अमोर सुकुआरिया बोले बोले रे डोलिया ना, त जानू के ले जाही कौना नगरिया बोले बोले रे डोलिया ना।
अच्छा, एक सवाल रहेगा, चिंटू भैया को काफ़ी लड़कियां पसंद करती है, अगर वो लड़कियां रियली में आपसे कोई आ, शादी करना आपसे चाहती हो तो कैसे संपर्क कर सकती है?
आप लोगों से
नहीं नहीं, हम लोगों से शादी नहीं।
इससे पहले आप लोगों से बच जाए कि जैसे आप लोग भी कुंवारे बैठे हैं, आप लोग से पहले हम कैसे कर लें?
जी नहीं नहीं, आपसे हम लोग तो न्यूज़ वाले हैं, इधर उधर जाते रहते हैं।
मतलब न्यूज़ वाले भी आ नहीं करेंगे, कुंवारे रहेंगे, कोई मतलब थोड़े है।
नहीं करेंगे, लेकिन आपको ज़्यादा पसंद करते हैं।
अभी आपके आपका फोन आता है आपके मुंह देखे हमको क्यों पसंद करेगा?
जैसे हमारा फ़ोन हमारे नाम से फ़ोन होता है तो कहिए कि हमारे पास ही रह जाइए, सारा सुख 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 सुविधा यहीं उपलब्ध करा देंगे।
अच्छा, ये बताइएगा चिंटू भैया, चिंटू भैया लेखकी कब से स्टार्ट किए थे?
दो हज़ार सोलह सत्रह से गाना लिख रहे थे।
लेखकी। अच्छा, ये एक, एक ये काफ़ी मीडिया वाले आज तक आपसे कोई नहीं पूछे होंगे कि चिंटू राजा कितने भाई हैं?
हम तीन भाई हैं।
तीन भाई हैं। और पापा क्या करते हैं?
पापा घर पे ही रहते, खेती।
जैसे अभी कहीं ना कहीं पढ़ने लिखने का उम्र है आपका भी, और लेखिकी में आ जाना, तो क्या ये आपका पैशन रहा था या मजबूरी में लिखना पड़ा था?
नहीं, पैशन था कि मजबूरी, मजबूरी में तो लोग पढ़ाई करते हैं, पैशन कुछ अलग ही होता है कि
पैशन। जी। तो घर वाले का प्रेशर पड़ा होगा कि तुम गाना वाना लिखता है, पढ़ो लिखो, ऐसा कुछ?
ये ये सब प्रेशर आते रहता है घर वाले, ये मतलब ये समझिए ना कि एक ऐसा क्षेत्र है ना संगीत को, इसको लोग शुरू शुरू में नचनिया बजनिया के नज़रिए से देखते हैं।
जी, आपको भी नचनिया उचनिया।
हाँ, तो बस ऐसे क्षेत्र, ऐसा क्षेत्र ही है, शुरू घर वाले भी बाहर वाले भी, तो मतलब शुरू में तो कोई सपोर्ट नहीं किए हैं।
अच्छा, एक ऐसा भी हम कहानी सुने थे कि आप राइट सिंगर का नाम नहीं लेना चाहेंगे, आप एक सिंगर के पास गए थे, करीब चार घंटा बैठे रहे उसके, मतलब गेट के बाहर बैठे रहे थे, लेकिन आपका वो गाना तक नहीं देखा था, क्या ये रियलिटी है?
छोड़िए पिछली बातों को छोड़िए, जो बीत गया सो बीत गया।
तो अभी फिर भी लगता होगा ना कि हम उस सिंगर के इतना देर वेट किए फिर भी हमसे नहीं मिले और अभी हमसे गाना लेने के लिए इतना पैरवी करता है।
हाँ कोई बात नहीं कि सबका समय आता है।
एक और सैड सॉन्ग हो जाए, क्योंकि चिंटू राजा सैड सॉन्ग के लिए ही फेमस है। चुप चुप इतना बड़ा गाना दिए हैं, लेकिन जो मज़ा चिंटू राजा का सैड सॉन्ग में है वो किसी राइटर के सैड सॉन्ग में नहीं है। ये रियलिटी है और जनता भी मानती है। आप अभी हम एक सब बताना चाहेंगे कि डीजे में कभी भी आप डगर पूजी या शादी ब्याह में सैड सॉन्ग बजते हुए आज तक ना हम देखे ना पब्लिक देखी थी। चिंटू राजा का लेखिकी में दम था कि आज डगर पूजी में सैड सॉन्ग बज जाता। तो क्या एक और सैड सॉन्ग हो जाए फिर भैया?
कि छूटो है साथ जान से आज टूटो है मोर परान, है हो विधाता जियलो न जाता कैसन विधिक विधान।
बार बार के तरह एक सवाल और रहेगा भैया कि आप इतना सैड लिखते हैं तो आप फेस पे तो नहीं दिखने देते हैं कि रियली में हम सैड हैं, तो क्या यहाँ से आप सैड हैं?
नहीं, कहीं से सैड नहीं है, बस एनी टाइम
हंसते रहते हैं, लेकिन इत-, हंसते इंसान इतना सैड गाना लिख कैसे देता है?
बस देखते हैं सामने वाला का क्या प्यार मिल रहा है कि जो बिक रहा है वही बेच रहे हैं, बस ये।
अच्छा भैया एक आ, एक और सैड सॉन्ग हो जाए।
कि दिलवा त तोड़ले गे तोड़ले जन्म ले ले मोर, कि कते रे कठोर दिल तोरा, हमर लो पर गिरै ना होलोर।
एक आखिरी में सवाल रहेगा, चिंटू राजा जी कितने तक पढ़े लिखे हैं?
पढ़े लिखे हैं अच्छे खासे, मतलब जितना एक मीडियम स्टूडेंट किए हैं, ग्रेजुएट और प्लस आईटीआई डिप्लोमा ये सब करके बैठे।
सब करके बैठे हैं। जिनको लगता है कि चिंटू भैया नहीं पढ़े लिखे हैं बस लिखते हैं, तो गलत बात, आप गलत सोच रहे हैं। अच्छा एक सवाल और रहेगा, चिंटू राजा जी कितने का फ़ोन यूज करते हैं?
फ़ोन जितना तक
क्योंकि एक शॉर्ट वीडियो में लोग बत-, वीडियो आया था जिसमें बता रहे थे चिंटू राजा लाखों के मोबाइल यूज करते
नहीं, मतलब जितना तक काम हो जाए कि जितना जो कि फ़ोन मेरा आ जाए, इधर से व्हाट्सएप पर मैसेज चल जाए, उधर से फ़ोन आ जाए, इतना महंगा यूज करते हैं कि कोई।
काम। तो अभी हमारे साथ मगही के ट्रेंडिंग राइटर चिंटू राजा जी थे और आप लोग जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी, बड़ी अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों, thanks for watching video.